Good morning students. Students, today I am going to discuss with you another important topic of accounts, that is treatment of goodwill. Student, जैसे कि हम अकाउंट्स का admission of a partner chapter पढ़ रहे थे, उसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है Goodwill का ट्रीटमेंट। Goodwill का ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है। अब देखिए स्टूडेंट्स, Goodwill का ट्रीटमेंट कैसे करना होता है। पहले मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। जैसे कि मान लीजिए दो पार्टनर थे एक्स और वाई, उनकी ओल्ड रेशो थी थ्री इस टू टू, ये मैं ओल्ड रेशो मान लेता हूँ उनकी। अब न्यू रेशो जो होगी वो मानता हूँ two is to one is to one. नया पार्टनर जो आया वो जेड आया, इसका मतलब जेड जो था वो न्यू पार्टनर आया, जेड एक नया पार्टनर आया, तो न्यू रेशो ये होगी। मान लेते हैं कि फर्म की जो Goodwill थी वो एक लाख रुपए थी। अगर फर्म की Goodwill एक लाख थी तो पहले जो एक्स और वाई पार्टनर थे उनको ये Goodwill किस रेशो में मिलनी चाहिए थी, मतलब किस हिसाब से मिलनी चाहिए थी। सर एक्स को मिलनी चाहिए थी साठ हज़ार और वाई को मिलनी चाहिए थी चालीस हज़ार। अब जब न्यू पार्टनर आ जाएगा जेड, तो फ्यूचर में ये जो एक लाख रुपया है ये Goodwill किस तरह बटेगी। सर ये फ्यूचर में ये जो Goodwill होगी ये two is to one is to one की रेशो में बटेगी। इसका मतलब एक्स, वाई और जेड को, सर एक्स को मिलेगा पचास हज़ार, वाई को मिलेगा पच्चीस हज़ार और जेड को भी मिलेगा पच्चीस हज़ार। न्यू रेशो में बटेगी, ठीक है। फ्यूचर में Goodwill इस रेशो में बटेगी। अब मैंने एक देखा, एक चीज़ देखी कि एक्स को दस हज़ार रुपया अपना गंवाना पड़ा जब उसने जेड को लाया, और वाई को भी सर अपना पंद्रह हज़ार रुपया गंवाना पड़ा जब उसने जेड को एडमिट किया। इसका मतलब ये दोनों प्लस करके ही दस हज़ार और पंद्रह हज़ार पच्चीस हज़ार रुपया जो है वो इन्होंने जेड को दिया, तो तभी जेड जो था उसको फ्यूचर में ये पैसा मिलेगा, ठीक है, पच्चीस हज़ार मिलेगा, कौन सा, Goodwill का। मगर अब पार्टनर जब इसको एडमिट करेंगे, किसको, जेड को, अब जेड को बोलेंगे एक तो भाई आपने कैपिटल लानी लानी है, कैपिटल तो लानी लानी है, वो तो छोटी है कि उसके बिना तो जेड पार्टनर एडमिट नहीं होगा। कहता आपने कैपिटल लानी लानी है, कैपिटल के साथ ना ये जो Goodwill का शेयर है जो हमें घाटा पड़ रहा है आपके आने से, वो आपको पूरा करना पड़ेगा, वो भी लाना पड़ेगा आपको, शेयर ऑफ Goodwill भी लाना पड़ेगा इसको, ये पच्चीस हज़ार रुपये भी लाना पड़ेगा। अब इसके जनरल एंट्री कैसे पड़ेंगी वो देखिए ध्यान से।
अगर बेटा Goodwill, जैसे पहला केस है, if goodwill account already appears in books, मतलब बैलेंस शीट में आपका Goodwill अकाउंट शो कर रहा है, ठीक है। सो मैंने आपको बताया था कि अगर बैलेंस शीट में Goodwill अकाउंट शो कर रहा है, ठीक है, मतलब बैलेंस शीट में आपको Goodwill अकाउंट दिख रहा होगा आपको कि बैलेंस शीट में Goodwill है, तो कौन सी Goodwill होगी वो, वो परचेज Goodwill होगी, ठीक है। परचेज Goodwill ही बिकती है, मतलब आगे ट्रांसफर होती है, सेल्फ जनरेटेड Goodwill ट्रांसफर नहीं होती। सो, इसको हमने कैसे बांटना है, इस जब अगर ऑलरेडी बुक्स में अपेयर हो रहा होगा तो इसको बेटा हम बांटेंगे ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट दिया, तो इसमें हमने करना ओल्ड पार्टनर कैपिटल या करंट अकाउंट भी हो सकता है, ठीक है। ओल्ड पार्टनर कैपिटल या करंट अकाउंट, मिटा देता हूँ, ओल्ड पार्टनर कैपिटल या current account D R to goodwill account, ये जनरल एंट्री करनी है अगर बुक आपकी बुक में ऑलरेडी Goodwill शो कर रही होगी। सो ये बेटा आपने ओल्ड रेशो में बांटना है, ठीक है, इन ओल्ड रेशो। ये Goodwill की एंट्री तब करनी है जब अकाउंट क्लोज होंगे, ठीक है। लिखा होगा Goodwill अकाउंट is closed, तब आपने ये जनरल एंट्री कर देनी है। आमतौर पे हमने यही एंट्री करनी है, ठीक है। अगर बाई चांस कभी लिखा होगा कि Goodwill अकाउंट कंटिन्यूड है, कंट्रोल क्लोज नहीं है, अगर लिखा होगा कि Goodwill अकाउंट क्लोज नहीं है, कंटिन्यू है, तो उस केस में क्या करेंगे वो भी बताता हूँ आपको। अगर बाई चांस लिखा हो, वैसे तो आमतौर पे हमने यही एंट्री करनी है, ठीक है, ये आपने याद रखने की यही एंट्री करनी है। अगर बाई चांस कभी लिखा हो Goodwill Goodwill account is continued, मतलब not close होगा, कंटिन्यू है, ठीक है, तो इसमें आपने कोई एंट्री करनी, नो एंट्री। बेसिकली हमें एक ही एंट्री करनी होती है, ये वाली, ठीक है, आपने याद रखना है। अब बेटा अगर आपके बुक्स में Goodwill शो कर रही होगी तो ये एंट्री डाल के आपने वो Goodwill क्लोज कर देनी है। अब अगर सेकंड केस, ये तो एंट्री करनी करनी है कि बुक में शो कर रही होगी, ठीक है। When new partner admitted, अगर न्यू पार्टनर एडमिट होता है and he brings cash, new partner admit होता है और अपने साथ वो कैश लाता है, तो सर जनरल एंट्री क्या होगी? देखिए बेटा, अब न्यू पार्टनर एंटर हुआ, उसने अपने साथ क्या लाई, कैश लाई, तो मैं एंट्री करता हूँ कैश या bank account D R. Suppose करो न्यू पार्टनर जो आया वो दो लाख रुपया, दो लाख कैश ला रहा है। अब वो दो लाख नहीं लाएगा, उसको बेटा पच्चीस हज़ार रुपये लाना पड़ेगा ये वाला, क्योंकि ये भी तो Goodwill, Goodwill का शेयर भी लाएगा ना, क्योंकि इसकी वजह से एक्स वाई को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा था, उसको सेक्रीफाइस करना पड़ रहा था, तो एक्स वाई को कंपनसेट करेगा ये, तो ये पच्चीस हज़ार रुपये भी लाएगा। इसका मतलब हम दो लाख नहीं बोलेंगे, हम दो बोलेंगे दो लाख पच्चीस हज़ार लाएगा, प्लस पच्चीस हज़ार ये भी लाएगा वो। ये पच्चीस हज़ार कौन सा हुआ, से पच्चीस हज़ार Goodwill वाला हुआ, तो कितना, कितना अमाउंट आ जाएगा, सॉरी पच्चीस हज़ार है, दो लाख पच्चीस हज़ार, यहाँ पे आएगा दो लाख पच्चीस हज़ार, ठीक है। अब लिखेंगे to new partners capital, capital account, तो कितना लाया उसने, उससे दो लाख लाई। अब जो एक्स्ट्रा पैसा लाया इसने वो प्रीमियम हो गया, तो लिखेंगे to premium for Goodwill account पच्चीस हज़ार रुपया। सो जब न्यू पार्टनर अपने साथ एडमिट, एडमिट होता है हमारे साथ और वो कैश लाता है साथ में, तो ये जनरेट करेंगे, ठीक है। याद रखना ये जो प्रीमियम है ये उसका शेयर है Goodwill का, ठीक है, ये आपको निकालना पड़ेगा। तो मैंने आपको बताया था Goodwill निकालने के तरीके, आपको ये शेयर निकालना पड़ेगा कि कितनी Goodwill उसको लानी पड़ेगी। वैसे तो हमने यहाँ पे मैंने आपको बता दिया था पच्चीस हज़ार रुपया, क्यों? क्योंकि पच्चीस हज़ार रुपया हमने एक एजम्पशन लेकर हमने ये एग्जाम्पल ली थी, तो उसके अकॉर्डिंग मुझे पता चल गया था पच्चीस हज़ार है, तो मैंने इसको ही एग्जाम्पल को आगे आपको बता दिया कि पच्चीस हज़ार है, वैसे आपको ये निकालनी पड़ेगी, ठीक है। अब नेक्स्ट एंट्री जो होगी बेटा, जो पैसा न्यू पार्टनर ने Goodwill का पे किया है, for amount paid for Goodwill by new partner, new partner जो Goodwill का अमाउंट पे किया है, अब उसके जनरल एंट्री करेंगे, ठीक है। तो बेटा देखिए, अब न्यू पार्टनर ने Goodwill कितनी लाई थी, ये थी प्रीमियम फॉर Goodwill पच्चीस हज़ार रुपया, किसमें शो हो रही थी, क्रेडिट साइड। अब हम इसको डेबिट साइड शो कर देंगे, तो एंट्री पड़ेगी premium for Goodwill account D R to old partners, ठीक है, टू ओल्ड पार्टनर्स अकाउंट।
ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल या करंट अकाउंट, ठीक है। अब बेटा ये किस रेशो में बटेगा, याद रखना इस सेक्रीफाइस रेशो में बटेगा, क्योंकि जब ये आए था न्यू पार्टनर तो इन्होंने सेक्रीफाइस किया था, तो ये पच्चीस हज़ार रुपये जो होगा इनकी सेक्रीफाइस रेशो में बटेगा। कौन सा पच्चीस हज़ार रुपये, ये वाला पच्चीस हज़ार, यहाँ पच्चीस हज़ार लिखूंगा, जो पार्टनर ने सेक्रीफाइस किया होगा उस रेशो में आप बांटोगे इनको, ठीक है। अब देखिए बेटा एक केस और होता है, ध्यान समझना कि अगर न्यू पार्टनर प्रीमियम का पैसा नहीं दे पा रहा, if new partner is not able to pay premium of goodwill, if new partner is not able to pay premium of goodwill, या मैं कहता हूँ if premium is not paid by new partner, new partner ने प्रीमियम नहीं पे किया, तो अब जनरेटर क्या करेंगे। अब बेटा देखना ध्यान से, अब वो पैसा नहीं पे कर पा रहा तो अब फर्म उसको कहती है कोई बात नहीं, आप अभी पे नहीं करोगे, बाद में पे कर देना हमें। तो इसमें हम क्या करेंगे, न्यू पार्टनर का करंट अकाउंट जो होगा, न्यू पार्टनर्स करंट अकाउंट जो होगा, ठीक है, उसको डेबिट कर देंगे जितना अमाउंट वो पे नहीं कर पाया, ठीक है। अगर सपोज करो पच्चीस हज़ार था, पच्चीस में से वो कहता है कि मैं दस हज़ार नहीं पे कर सकता, ठीक है, तो यहाँ दस हज़ार लिखेंगे जो नहीं पे कर पा रहा, ठीक है। जो पे कर दिया वो बांट देंगे हम, यहाँ पे पंद्रह हज़ार बांट देंगे सेक्रीफाइस रेशो में, जो नहीं पे कर पाया वो यहाँ लिखेंगे, अगर पूरा नहीं कर पाया तो पूरा यहाँ पे लिख देंगे। तो जनरल एंट्री क्या होगी, to new partner current account, या वो अपने करंट अकाउंट से पे करेगा, या तो उसकी जो कैपिटल थी ये वाली, ये दो लाख रुपए हम बोलेंगे तेरी कैपिटल में से ले लेंगे, तो यहाँ पे कैपिटल अकाउंट भी कर लेते हैं, ठीक है। To old partners, to old partners capital account, किस रेशो में, सेक्रीफाइसिंग रेशो में, ये भी याद रखना आपने, सेक्रीफाइसिंग रेशो में, ठीक है। अब बेटा ये होगी हमारी कि अगर वो अपना Goodwill प्रीमियम नहीं पे कर पाया, ठीक है, नहीं, नहीं पे कर पाया। अब fifth case, if old partner withdraw premium, अगर ओल्ड पार्टनर अपना, अ, प्रीमियम विड्रॉल करते हैं, जितना भी प्रीमियम विड्रॉल करते हैं, तो जनरल एंट्री पड़ेगी old partner capital account D R to cash या बैंक अकाउंट, ठीक है, जब वो प्रीमियम विड्रॉल कर लेते हैं अपना। इसमें बेटा एक केस और होता है, वो भी ध्यान से समझ लेना आप।
When new partner brings his share of goodwill privately, वो प्राइवेटली लाता है, मतलब किसी पार्टनर को बोलता है कि भाई आप मेरी Goodwill का शेयर आप रख लो, ठीक है, प्राइवेटली, ठीक है। तो इस केस में नो एंट्री, कोई एंट्री नहीं पड़ती, ठीक है, इसमें आपने कोई एंट्री डालनी है। सो स्टूडेंट जी कुछ इंपॉर्टेंट केस थे जो मैंने आपसे डिस्कस किए, I hope सब बच्चों को समझ आया होगा। Thank you students.